CM शिवरा सेंग चोहान और BJP प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा की मौझूदगी में कॉंग्रेस के 6 नेता BJP में शामिल हो गए BJP में शामिल होने वाले नेताओं में सावेर विधान सभा की इस्थानिय कॉंग्रेस नेता है माना जा रहा है कि कॉंग्रेस से बगावत कर BJP में शामिल होए सिंधिया गुट के अनुभवी नेता तुलसी सिलावट ने इस्थानिय कॉंग्रेस नेताओं की BJP में एंट्री कराई है इस मोगे पर BJP प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने BJP में शामिल लेताओं का स्वागत किया उस यात्रा में आप सब को ध्यान में कि पहले स्रद्ये सिंधिया जी के निर्त्रत्तों में कॉंग्रेस के मित्रों ने भारती जन्ता पार्टी को जोईन किया था आज तुलसी सिलावट जी हमारे जो क्यविनेट मंत्री है उनके निर्त्रत्तों में पूर्मन्डी के सबुए वित्रों आज भारती जंता पार्टी में उन्होंने सदस्ता गरंड की है। इसलिए में उन्सी जीके साथ सारे लोग जो आया ह। खुले से स्वाग़त करता हूं माना मुख्यमंद्री जी। और हम दोनों ने उनको सदस्ता ग्रेड कराई है ऐसे हमारे वारासिंग चोहान बरत्माने विलोग कांग्रेस के अध्यक्ष है तीन बार से वो अध्यक्ष रहे हैं पूर मंडी के सावेर के अध्यक्ष है जनपत के पूर सदस्य है संचाला के भूम पिकास बैंक इंदोर दुखसंग मद्यप्रदेश दुख्त महासंग में वो सदस्य है स्री दिलीप चोधरी जी सादर नगर परशद के अध्यक्ष दो वार से हैं पूर बलाक कांग्रेस के अध्यक्ष है और मद्यप्रदेश कांग्रेस कमेटी में पूर नगर वग कांग्रेस के अध्य सब्सक्राइब करते हैं कि जिस प्रकार से सामेर भी कांग्रेस मुट्वन करके खड़ी हो ऐसे आप सभी के जित्र साथी जो मैदान में आ रहे हैं और भारती जंता पार्टी के साथ हा करके हमारे परिवार में उन सब का स्वागत है बहुत बहुत धन्यवाद इस मौके पर तुलसी सिलावट का भी बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने धन्यवाद किया इंदोर की सावेर विधान सभा से लगातार चार बार विधायक रहे तुलसी सिलावट के कद का अंदाजा इस बास से भी लगाया जा सकता है कि शिवराज मंत्री मंडल में इन्हें भी शामिल किया गया है इन्हें सिंधिया केम का सबसे अनुभवी और भरोसे मंद नेता माना जाता रहा है बीजेपी के अंदर भी इनकी साख तेजी से मजबूत हुई है दलित चेहरा होने की वज़ा से भी इन्हें मालवा शेत्र के बड़े चेहरों में शुमार किया जात है गोपाल से रवीशपाल सिंग की रेपोर्ट